अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Components of Children's Literature में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं। Number one is theme, the second one is stance. हम ये देखेंगे कि कहानियों के अंदर थीम कैसे पता चलते हैं, उनका क्या करैक्टर है और Stance से हमें क्या फ़ायदा होता है और वो होता क्या है। सबसे पहले शुरू करते हैं हम थीम से। सो, हम जब कोई कहानी पढ़ते हैं तो हमारे अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पैदा होते हैं। मिसाल के तौर पर ये कहानी राइटर ने क्यों लिखी, इस कहानी को लिखने का मकसद क्या था, या राइटर इस कहानी में हमें क्या बताना चाह रहा था। इन तमाम सवालों के जवाब क्या हैं कि इस कहानी का थीम क्या था। तो हमारे सामने जो थीम है, जो हमें मीनिंग कन्वे कर रहे हैं, वो दो किस्म के हैं। Number one explicit meaning convey कर रहे हैं, दूसरा इम्प्लिसिट मीनिंग कन्वे कर रहे हैं। पहली टर्म में हम अमूमन अपनी मोरल वैल्यूज़ कन्वे करते हैं बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड वर्ड्स में, जो कि पुराने लिटरेचर में इस्तेमाल होते थे। अब मॉडर्न दौर की राइटिंग्स के अंदर हम स्ट्रेट फॉरवर्डली मॉरल्स को एक्सप्लिसिटली कन्वे नहीं करते। आ, अच्छे और स्मार्ट राइटर वो होते हैं या इंटरेस्टिंग कहानियाँ वो होती हैं जो बहुत ढेर सारे लोग पसंद करते हैं। मुख्तलिफ मज़ाहब के, मुख्तलिफ थॉट्स के लोग, मुख्तलिफ आइडियाज़ रखने वाले लोग उन कहानियों को पढ़ते हैं। जो बहुत बड़ी ऑडियंस को एड्रेस कर रहे होते हैं वो इम्प्लिसिट थीम के साथ होते हैं, जिसके अंदर सिम्बल्स के थ्रू मैसेज कन्वे किया जाता है, स्ट्रेट फॉरवर्डली नहीं बता दिया जाता कि इसका मोरल ये है या इस कहानी का अहम मकसद जो है वो ये है। इंपॉर्टेंट चीज़ जब हम थीम्स को देख रहे होते हैं तो एक स्मार्ट रीडर जो होता है ना सिर्फ वो थीम को पढ़ता है, बल्कि थीम को पढ़ने के साथ साथ वो ये सोचता है कि जो थीम रिप्रेजेंट किया गया है इस कहानी के अंदर, जो मुख्तलिफ़ किस्म का सोशल ऑर्डर दिखाया गया है, या औरत और मर्द के स्पेसिफिक कैरेक्टर्स दिखाए गए हैं, या कोई कल्चर दिखाया गया है, बूढ़े और जवान की सोच का फ़र्क दिखाया गया है, या अमीर और गरीब के स्टेटस का डिफरेंसेस दिखाया गया है, या स्टेटस को की फेवर में है या स्टेटस को के अगेंस्ट है। इन तमाम चीज़ों को रीडर खुद क्रिटिकली जज करता है कि क्या ये जो थीम लिखा जा रहा है, जिस तरह कैरेक्टर उसको परफॉर्म कर रहे हैं, जिस तरह कैरेक्टर एक्ट कर रहे हैं, क्या वो सही है या सही नहीं है। सो ना सिर्फ हमें बच्चों को ये सिखाना है कि आपने पढ़ के समझना कैसे है, बल्कि हमने बच्चों को ये भी सिखाना है कि हमने थीम को क्रिटिकली कैसे देखना है। अब हमारे पास आ जाता है उससे अगला वाला आ, हमारा कंपोनेंट जो कि है stance, the stance of the implied reader. Now what's a implied reader? ये वो रीडर होता है जो कि ऑथर के इमेजिनेशन में होता है कि मेरी कहानी ये पढ़ेगा। तो हम उसको कहते हैं इम्प्लाइड रीडर, जिसको ऑथर इमेजिन करता है, जिसको राइटर जो है आइडियलाइज करके वो कहानी लिख रहा होता है। आ, इसीलिए जो कुछ भी कैरेक्टर्स उसके अंदर मौजूद होते हैं, चाहता ये ऑथर के रीडर बिल्कुल वैसे ही रिएक्ट करे जैसे कि उसने लिखा है। अगर तो वो थ्रिलिंग स्टोरी है तो वो थ्रिल्ड हो जाए, अगर वो मज़ाहिया कहानी है तो पढ़ने वाला उसको कहकहे मारे और उसको पढ़ के इंजॉय करे, उसको हंसे। अगर वो सस्पेंस कहानी है तो उसके अंदर वो सस्पेंस के इमोशंस आ जाएं। आ, जब हम कोई कहानी पढ़ रहे होते हैं और वो बहुत अच्छी लिखी हो तो इंटेंशनली या अनइंटेंशनली हम करते क्या हैं कि हम आ, उस कहानी के अंदर इंगेज हो जाते हैं। सो राइटर्स भी द सेम वे इंटेंशनली और अनइंटेंशनली उनके दिमाग में कोई ना कोई इम्प्लाइड रीडर होता है, उसको वो सामने रखते हुए उस कहानी को लिखते हैं और उसके डायलॉग्स इंटरवीव करते हैं। जब हमारे पास कहानियाँ आती हैं और जब हम उसको पढ़ रहे होते हैं तो डेफिनेटली इनडायरेक्टली वो तमाम व्यू पॉइंट जो कहानी के अंदर मौजूद हों और वो कहानी हम इंजॉय कर रहे हों और हमें मज़ा आ रहा हो, तो हम ऑथर के व्यू पॉइंट खुद ब खुद ही अडॉप्ट करते जाते हैं, हम उससे एग्री हो जाते हैं और हमें लगता है कि हाँ ये प्लॉट ऐसे ही चलना चाहिए या इस करेक्टर को ऐसे ही करना चाहिए। सो, हमारे पास जो चीज़ आती है Stance के अंदर वो तीन चीज़ें आती हैं कि जब कोई पढ़ता है कहानी को रीडर तो उसके किस किस्म के रिएक्शन होते हैं। पहला रिएक्शन ये होता है कि वो आइडेंटिफिकेशन विद कैरेक्टर्स करता है, वो किसी ना किसी एक कैरेक्टर या एक से ज़्यादा कैरेक्टर के साथ उसकी अपनी पर्सनैलिटी मैच हो रही होती है, तो वहाँ उसका Stance सामने आता है और वो वैसे ही रिएक्ट करता है। आ, अगर वो ऐसे करने लग जाए तो उसको महसूस होने लगता है कि ये कैरेक्टर जिन सफरिंग से गुजर रहा है या कैरेक्टर जिन स्टेप से गुजर रहा है या जिस तरह ये प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, मैं भी वो प्रॉब्लम ऐसे ही सॉल्व करता हूँ। और कैसे आपका रीडर आपकी कहानी के साथ इंगेज होता है, taking the intentional intended moral stance. अगर राइटर उसके अंदर कोई एक मोरल Stance ले लेता है कि जी ये चीज़ सही थी, तो रीडर भी उसी Stance के साथ कॉम्प्लीमेंट कर ले और उसी Stance को मान ले और उससे एग्री करता चला जाए। डेफिनेटली राइटर जो है मुख्तलिफ बातें लिखता है प्लॉट्स के अंदर, आ, बताता है कि ये क्यों सही है, वो अपने आइडियाज़ देता है, वो इवेंट्स में बताता है ये इन इवेंट्स के नतीजे में ये डिसीजन सही हैं। और अगर रीडर वही मॉरल डिसीजंस जो हैं उसे एक्सेप्ट कर ले कि हाँ ये हीरो बिल्कुल सही कर रहा है और उसके साथ वो कॉम्प्लीमेंट करने लग जाए उसकी सोच, तो इसका मतलब ये है कि जो रीडर है वो कहानी के साथ फुली इंगेज हो गया है। अगर रीडर मोरल Stance एक्सेप्ट करता है कहानी की तो तभी वो कहानी के अंदर इंगेज होगा और उसको वो कहानी को एंजॉय करेगा, अदरवाइज़ नहीं करेगा। अगला जो पॉइंट आता है कि जिसके अंदर पढ़ने वाला ऑथर के साथ मैचअप करता है वो होता है फिल इन द गैप्स. इसका मतलब है कि ऑथर कहानी में हर चीज़ आपको डिटेल में नहीं बताता, कुछ गैप्स छोड़ देता है जिसे आप खुद फिल करते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी छोड़ देता है जिसे आप खुद सॉल्व करते हैं, और जब आप उसको सॉल्व करते हैं इसका मतलब है आप कहानी के साथ फुली इंगेज हैं। लेकिन अगर कहानी में हर चीज़ एक्स्ट्रा डिटेलिंग के साथ मौजूद हो या एक्स्ट्रा उसके अंदर इवेंट्स मौजूद हों तो डेफिनेटली पढ़ने वाला थक जाता है और उसकी कहानी से इंगेजमेंट ख़त्म हो जाती है। तो एक ये रिलेशनशिप है, साइकोलॉजिकल रिलेशनशिप एक राइटर के दरमियान और एक रीडर के दरमियान, जिसका इंगेज होना बहुत ज़रूरी होता है और वो इसको आइडियलाइज़ करता है राइटर लिखते हुए कि इसको पढ़ने वाला कैसे मेरी कहानी को इंजॉय करेगा।